हेलो स्टूडेंट, गुड इवनिंग बेटे, गुड इवनिंग। मैं राम कुमार त्यागी फिर आपको ई विद्या क्लासेज में आपका स्वागत करते हैं बेटे। सब अच्छे हो? यस या नो करके बताओ पहले। अच्छा, अच्छे हो नहीं अच्छे हो? राइट। हाँ, गुड इवनिंग बेटे, गुड इवनिंग सभी के लिए मेरी ओर से आपको स्क्वायर में गुड इवनिंग है। मैथमेटिक्स का हूँ ना मैं, तो मैथमेटिक्स का हूँ, मैथ पढ़ाता हूँ, तो मैं तो स्क्वायर में और क्यूब में ही बोलूँगा बेटे, ठीक है। आज मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी दूंगा बेटे बाद में होमवर्क के लिए, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कुछ नई बात बताएंगे, इंपॉर्टेंट मेथड पढ़ाएंगे बेटे आपको आज। हाँ, स्पेशल टाइप के इंटीग्रल होंगे जो आपको चार सूत्र लिखे थे ना आपको एक दिन, याद है आपको? याद तो आप करते नहीं हो और कहते हो हाँ याद है। देखो मैंने आपको दो फार्मूले बहुत इंपॉर्टेंट बताए थे एक दिन, और जब भी कोई टीचर पूछेगा ना, समझ लीजिए आपसे वो इन्हीं फार्मूलों पर पूछता है। ये दोनों इंटीग्रल के फार्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, जब भी ये फार्मूले आए समझ लो बस टीचर क्लास में जब भी पूछेगा इन्हीं को ही पूछता है। और ये दोनों फार्मूले एक से ही है बेटे, दोनों भाई हैं सेम। क्या है देखो, one upon two a, one upon two a, याद करने की तरकीब भी बता दी आपको। देखो ये रहा लोग और लोग। गुड इवनिंग, हाँ गुड इवनिंग सभी के लिए। Akash Maurya good evening, Santosh Kumar Hindustani good evening, Sachin Pandey नमस्ते, नमस्ते बेटे। इधर देखें इंपॉर्टेंट फार्मूला है बेटे, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं। One upon x square minus a square is equal to one upon two a. देखो याद करने की तरकीब भी बता रहा हूँ, one upon two a, one upon two a, log log x minus a upon x plus a, और इसमें a plus x upon a minus x plus c और प्लस सी। इन पर भी क्वेश्चन करेंगे और एक स्पेशल टाइप का इंटीग्रल का सवाल करेंगे आपको, बहुत अच्छा सवाल, बहुत अच्छा, ठीक है। हाँ आ जाइए अब जरा याद कर लीजिए बेटे, दो अंडर रूट वाले बताए थे, इन्हीं पे अंडर रूट आ जाए तो क्या होता है, ठीक है। यस आ जाइए क्वेश्चन पर, क्वेश्चन पर आ जाइए बेटे, बहुत अच्छा सवाल बताते हैं आपको। एक सबसे पहले ही सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं आज, फिर बाद में टाइम नहीं मिलता ना। हाँ, I is equal to integral. मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने की कोशिश करता हूँ, चूंकि इतने कम टाइम में आपको ऐसा तो है नहीं कि पूरी बुक पढ़ा दी जाए, समझ गए, लेकिन क्वेश्चन ऐसा पढ़ाऊंगा जिसमें आपको कई क्वेश्चन कर सकते हो। देखो ये दो क्वेश्चन टाइप के होते हैं, दो आते हैं, एक तो होता है अंडर रूट में और एक होता है बिना अंडर रूट के।
राइट। एक तो होता है अंडर रूट में और एक होता है बिना under root, without under root होता है। गुरुदेव प्रणाम, पुष्पराज भाई नमस्ते बेटे। देखिए आज हम आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाले हैं और कल को भी इससे इंपॉर्टेंट देंगे। हाँ, कल भी इससे बहुत इंपॉर्टेंट देंगे। आप इस वाले क्वेश्चन को समझ लीजिए, बहुत बार आता है और इसमें दो मेथड लगते हैं बेटे। ये वैसे चार मेथड बनते हैं, एक विदाउट अंडर रूट, एक अंडर रूट, एक जिसमें ऊपर कुछ होता है। तो वही क्वेश्चन बताऊंगा जिसमें ऊपर कुछ होता है, सबसे लेंथी क्वेश्चन और बहुत अच्छा होता है। देखिए हमें क्या करना होता है इसके इंटीग्रल में बेटे, ये हमें पूर्ण वर्ग बनाने होते हैं बेटे। क्योंकि ये गुणनखंड नहीं हो पाते, आंशिक भिन्न नहीं हो पाती, तो हम इनको पूर्ण वर्ग बनाते हैं। क्या बनाते हैं? पूर्ण वर्ग। ऋषभ पंत जय हिंद बेटे। अब पूर्ण वर्ग बनाने के लिए एक तरकीब लगानी पड़ती है इसमें, क्या ध्यान देना आप जो बताने जा रहा हूं। सबसे पहले एक्स स्क्वायर के गुणांक को वन बना लीजिए। क्या कर लीजिए? एक्स स्क्वायर के गुणांक को क्या बना लीजिए? वन बना लीजिए। तो इसका मतलब क्या है, नाइन कॉमन ले लो। तो नाइन कॉमन लेंगे तो ये कितना हुआ एक्स स्क्वायर, ये कितना हुआ six upon nine plus five upon nine. समझ लेना भैया साथ साथ, हाँ अच्छी बात है। नाइन से डिवाइड, कोई भी क्वेश्चन आ जाए सबसे पहले एक्स स्क्वायर के गुणांक को वन बना लीजिए, पूर्ण वर्ग वाली विधि है, पूर्ण वर्ग वाली बटे। हाँ, इससे आगे वन अपॉन नाइन इंटीग्रल, सर्दी भी हो रही है ना आज, हाँ बहुत अच्छी बात है, होनी चाहिए सर्दी। One upon nine d x upon, अब पूर्ण वर्ग बनाने की बेटे दो विधि होती है। इसके बाद क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर और सिक्स अपॉन नाइन एक्स, इसको ऐसे ही लिखा रहने दीजिए, प्लस, अब ध्यान देना हमने इसको नहीं लिखा फाइव अपॉन नाइन को, तो क्या करना है सिक्स अपॉन नाइन को इधर ले आओ जरा समझाने के लिए, उसे सिक्स अपॉन नाइन सोल्व करा हमने, ये कितना आया, सिक्स काट दीजिए बेटे, थ्री से काट दीजिए, थ्री टू जा सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन, तो कितना आया ये हमारे पास टू अपॉन थ्री। कितना हुआ टू अपॉन थ्री, हाँ टू अपॉन थ्री, राइट। ध्यान देना बेटे, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं अब। हाँ, सबसे पहले एक्स स्क्वायर के गुणांक को वन बना लीजिए, वन बनाने के बाद इस एक्स पर आ जाइए, जो एक्स के साथ कांस्टेंट होता है उसको लिख दीजिए, उसको सोल्व कर लो अगर होता हो, ना होता हो तब भी कर दीजिए। उसके बाद इसका हाफ करते हैं, हाफ कर दीजिए तो टू अपॉन थ्री का हाफ करो, कितना आया सोचो, ऊपर के जो इस बटे हैं बेटे वो नीचे आ जाते हैं, two upon three into two, two से टू कैंसिल हो गया, क्या आया वन अपॉन थ्री। ध्यान देना दोबारा फिर एक बार बताता हूँ, सबसे पहले एक्स स्क्वायर का गुणांक वन होना चाहिए, तो जो भी गिनती एक्स स्क्वायर के साथ हो, चाहे माइनस भी क्यों ना हो, सचिन ठाकुर जी उसको ही कॉमन ले लीजिए। हमने यहाँ पे नाइन कॉमन लिया तो नाइन से डिवाइड कर दिया, सिक्स अपॉन नाइन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, दो बटे तीन, दो बटे तीन का आधा कर दीजिए। आधा किया तो ऊपर के बटे नीचे आते हैं, तीन गुना दो, दो से दो कट गया, वन अपॉन थ्री। अब इसका स्क्वायर कर दीजिए बेटे, जो भी आया हमारे पास, तो ये कितना आया one upon nine, one upon nine आया। ध्यान दे, तो वन अपॉन नाइन को प्लस कर दो और वन अपॉन नाइन को माइनस करो, और जो हमारे पास है उसको बाद में लिखो। देखो सबसे पहले एक्स स्क्वायर का गुणांक वन, फिर जो गिनती आती है एक्स के साथ उसका हाफ, उसका स्क्वायर जोड़ दीजिए, घटा दीजिए, जो दे रखा हो सबसे लास्ट में लिख दीजिए। अब वन अपॉन नाइन ऐसी रहने दीजिए, डी एक्स अपॉन, हाँ ये बना आपके पास फार्मूला। अब देखो किसका फार्मूला बना, बहुत बच्चों को नहीं आता, ठीक है। हाँ बेटे one upon three, two by six, one upon three, two by six, right. अब देखो यहाँ पे जरा ध्यान से समझना क्या बताने जा रहा हूं। ये किसका स्क्वायर है, एक्स का। ये किसका स्क्वायर है, वन अपॉन थ्री का, राइट। अब आपने जिसका आधा किया उसका इसमें साइन लगा दीजिए। अगर ये गिनती माइनस किया है तो माइनस, ये गिनती प्लस किया है तो प्लस आएगा, राइट। अब यहाँ पे आ जाओ, इसको सोल्व कर लीजिए। माइनस का हमारे पास एक बटे तो नौ है और प्लस का फाइव बाई नाइन है। एलसीएम कितना है, nine minus one plus five कितना हुआ, फोर प्लस का, तो फोर अपॉन नाइन आ गया, राइट। अब आ जाइए, इसको भी लिखिए जरा सही से, one upon nine d x upon x plus one upon three का स्क्वायर प्लस कितना हुआ ये टू अपॉन थ्री का होल स्क्वायर। अब देखो कौन सा फार्मूला बनाइए, सोचो कौन सा फार्मूला है हमारे पास। अब इंटीग्रल जो होता है बेटे वो फार्मूले पे डिपेंड करता है कि आपको कितने फार्मूले याद हैं, बस फार्मूला अप्लाई करना। देखो आपको बताया था ये कल भी, d x upon x square plus a square into d x is equal to one upon a tan inverse x upon a. बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है बेटे, बहुत इंपॉर्टेंट, हाँ याद कर ले, ये पूरी बुक में सबसे ज़्यादा लगता है। आप अपनी बुक की आंसर शीट गिन लीजिए, उसमें कितने क्वेश्चनों में टेन इनवर्स एक्स है आपको पता चल जाएगा। गौरव राठी जी, यस सर। तो वन अपॉन ए, अब देखो ए क्या है आपके पास, two upon three, tan inverse x क्या है, x plus one upon three upon two upon three, right. ये आ गया आपका। अब देखो इसमें थ्री टू थ्री थ्री जा नाइन, तो यह कितना आया हमारे पास सिक्स, तीन गुना तीन नौ हो गया, यानी कि तीन बचा, तीन और दो की गुना सिक्स हो गया, टेन इनवर्स। अब इधर भी आ जाओ जरा सोल्व कर लो, एलसीएम ले लीजिए इसका three, three x plus one upon कितना बचेगा टू, क्यों बचा, थ्री से थ्री तो कैंसिल हो गया एलसीएम। आंसर बेटे ये बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है बेटे। हाँ अब यदि हम इसी पे अंडर रूट लगा दें, देखो मान लीजिए हम इस क्वेश्चन में कुछ भी चेंज ना करें, बस आप अंडर रूट लगा दीजिए इस पे, तो अंडर रूट लगाते के साथ ही इसमें फार्मूला चेंज हो रहा है और कुछ नहीं होने का। यदि हम इस पे अंडर रूट लगा दें तो पता है अंडर रूट लगाने के बाद कौन सा फार्मूला बन गया, इंपॉर्टेंट वाला फार्मूला जो आपको लिखवाया था, x plus under root x square plus a square, ये फार्मूला लगेगा। बस क्वेश्चन यही करना है, सेम टू सेम यही काम है, और सारा हमारा पूर्ण वर्ग बनाने का वर्क भी यही है, सारा टोटल वर्क यही है बेटे। बस आपको लास्ट लाइन में फार्मूला चेंज करना है, x plus under root x square plus a square. देखिए एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन है, सेम वर्क है, सेम है ना, हाँ ठीक सचिन ठाकुर जी, हाँ बेटे बहुत सिंपल भाई, एक ही क्वेश्चन में दो क्वेश्चन हो गए आपके, और क्या चाहिए। अब हम आपको एक दूसरा क्वेश्चन बताएंगे बेटे इसी से संबंधित, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ तो मैं तो मेरी चाय भी ठंडी कर दी, राइट। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लीजिए बेटे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तुम आप भी चाय पीते रहना, मैं भी पी रहा हूँ, आप भी चाय पीते रहना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेते हैं बेटे एक, जो ये करीब करीब आठ नंबर में आता है बेटे, हाँ एट मार्क्स का आता है, x plus two d x. देखिए अभी लिखूंगा ना आपको खुद एहसास हो जाएगा कि इंपॉर्टेंट है या नहीं है। X square plus two x plus three, देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है नहीं है, यस या नो बताओ, राइट। ओके आ जाइए इधर क्वेश्चन पे, अब माइंड लगा के बैठना यहीं पे, कभी इधर उधर देखते रहो। देखिए बहुत अच्छा सवाल है बेटे, आठ मार्क्स का आता है ऐसा क्वेश्चन एक, हर साल एक आता है। इसमें भी दो क्वेश्चन होते हैं, एक विदाउट अंडर रूट होता है, एक अंडर रूट होता है। दोनों क्वेश्चनों में कुछ नहीं करना होता है बेटे रवि कुमार जी, हाँ इंपॉर्टेंट है ना, हाँ दोनों क्वेश्चनों में काम एक सा होता है, बस फार्मूले का अंतर होता है लास्ट टाइम में, बस। यादव जी हेलो सर, नमस्ते बेटे, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। हाँ अब आ जाइए क्वेश्चन पे। देखो हम क्या करते हैं इस क्वेश्चन में, आप पहले इंटीग्रल तो छोड़ दो इसका थोड़ी सी देर के लिए, हमें इसमें कुछ करना होता है क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन को सही फॉर्म में तोड़ना होता है बेटे। ए ध्यान देना बस, क्वेश्चन की तरकीब खत्म होने वाली है।
क्वेश्चन इंटीग्रल नहीं लिखा हमने, क्वेश्चन इज इक्वल टू ये अपॉन में अंडर रूट वाली टर्म सेम आएगी बेटे, x square plus two x plus three दोनों में सेम आएगी, एक्स स्क्वायर प्लस का two x plus three, b upon same, कुछ नहीं करना। ए के साथ है थोड़ा सा पंगा, क्या a into d upon d x किसका, जो अंडर रूट के अंदर टर्म है उसका डिफरेंशियल लिखते हैं बस। ये क्वेश्चन को ब्रेक करने का मेथड है बेटे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटे, बहुत अच्छा। बस क्वेश्चन का मेथड समझ लीजिए, और दो मेथड एक साथ आपके बता रहा हूं, इसमें से आप अंडर रूट हटा दीजिए तो आपका दूसरा मेथड बन जाएगा बिना अंडर रूट वाला। ये मेथड कब लगता है, जब यहाँ पे dx के साथ कोई गिनती होती है बेटे, x हो, x प्लस टू हो, कोई भी गिनती हो। यदि ऊपर वन होता तो समझ लीजिए आपने जो अभी क्वेश्चन किया पूर्ण वर्ग वाला बेटे, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता फिर इसमें, ठीक है। हाँ बेटे यहाँ जाए, यहाँ जाए, इधर देखे, अब क्या करना है, देखो एलसीएम से एलसीएम कैंसिल हो गया ना, right. x plus two is equal to a into इसका differential two x plus two, x square का टू एक्स। अब कहते तो सब है कितना आसान है विमल शर्मा जी, लेकिन ये याद नहीं रहता। एक्स स्क्वायर का टू एक्स और टू एक्स का टू, चूंकि एक्स का वन और तीन गया घूमने, तीन का डिफरेंशियल कितना हुआ है जीरो, कांस्टेंट है ना, छोड़ दिया हमने। अब यहाँ आ जाइए, इसमें देखो x के गुणांक की तुलना करिए, तुलना करने पर कंपेयरिंग किसका कोएफिशिएंट, x का कोएफिशिएंट, x के साथ क्या है यहाँ वन, इधर x के साथ क्या है टू ए, तो this implies that a is equal to कितना आया वन बाई टू, राइट। अब आप इसमें आ जाइए अचर पद, अचर पद का मतलब है जिसमें x ना हो, यहाँ पे क्या है टू, इधर क्या है टू ए और प्लस कितना b, two is equal to two into a की वैल्यू कितनी आई वन अपॉन टू प्लस कितना बी, ये तो कैंसिल हो गया, तो क्या बचा हमारे पास two is equal to one plus b, so b is equal to कितना आया, इतने तो होशियार हो ही ना आप, मुझे विश्वास है बेटे, हाँ बहुत अच्छा लगता है बेटे, हाँ गुड बेटे सचिन ठाकुर, बहुत अच्छी बात है। वन इधर आ गया, टू में से वन कैंसिल हो गया, बी इक्वल टू वन आ गया। अब आप ये बताओ यस या नो करके ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई, बस समझ लीजिए क्वेश्चन आपका आधे से ज़्यादा हो गया, इंपॉर्टेंट है जी ये बहुत ज़्यादा।
सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को ब्रेक करते हैं, क्वेश्चन की सिचुएशन देख लेते हैं। आप अपने अनसोल्ड पेपर में जितने क्वेश्चन मिल जाएं इस टाइप के कर लेना। समझ लीजिए पंद्रह के बाद, ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। देखो फिफ्टीन के बाद जो भी क्वेश्चन दो हज़ार बीस तक आए हों, समझ लो उसमें से ही आपको क्वेश्चन आएगा बोर्ड में। बस पंद्रह के बाद बीस तक जो भी क्वेश्चन आपका आया हो बोर्ड के अंदर, बस समझ लो उन्हीं की प्रैक्टिस कर लीजिए, उनमें से ये क्वेश्चन लगेगा। आगे समझ में, क्वेश्चन बराबर ए इंटू इसका डिफरेंशियल प्लस बी अपॉन, घर पे पाँच छह बार कर लेना क्वेश्चन, और बोर्ड में जाते के साथ ही ढूंढ लेना, जाते के साथ ही ढूंढ लेना क्वेश्चन कहाँ है। टाइप हो सकती है बेटा, गिनतियां बदल सकती हैं, लेकिन क्वेश्चन जरूर आएगा। अब क्या करना है आगे, ये ए और बी की वैल्यू जो है बेटे हम यहाँ पे लिखते हैं जहां हमने इसको ब्रेक किया है। अब लिखेंगे I is equal to क्या, इंटीग्रल ए की वैल्यू कितनी है हमारे पास वन बाई टू। अब डिफरेंशियल कितना लिखा था उसका, two x plus two into differential था ना इसका, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, टू एक्स का टू, थ्री का zero into d x upon under root x square plus का टू एक्स और प्लस का थ्री। और बी की वैल्यू कितनी आई हमारे पास, प्लस वन, यानी कि वन का मतलब हो गया one into d x upon under root x square plus का टू एक्स और प्लस का थ्री। ये क्वेश्चन को लिखने का मेथड है बेटे, राइट। हाँ, क्वेश्चन को लिख देते हैं बेटे ये ऐसे। अब हमें क्या करना है बेटे इसमें, सॉरी इधर ध्यान दें क्वेश्चन पे। हाँ, अब इसमें क्या करना होगा हमें, इन दोनों क्वेश्चनों को अलग अलग ब्रेक करते हैं बेटे। ये I one है हमारे पास और ये हमारे पास आई टू है। कोई बात नहीं, कोई परेशान होने की जरूरत नहीं बेटे। ये I one, ये आई टू, हर क्वेश्चन में बेटे ऐसे ही करेंगे। विमल शर्मा जी, हाँ देसी ब्राह्मण तो हो, जरा पढ़ने पे भी ध्यान दे लो शर्मा जी। सबसे पहले लिखेंगे I one, one upon two. एक साथ ना करें बेटे क्वेश्चन को, क्योंकि क्या होता है क्वेश्चन थोड़ा बड़ा हो जाता है, लेंथी हो जाता है, तो इसमें परेशानी आती है बेटे। एक्स स्क्वायर प्लस का two x plus three, right. अब इसमें एक इंपॉर्टेंट बात याद रखना क्वेश्चन के अंदर। अब वैसे तो आप टी मान के भी कर सकते हो, गुड इवनिंग सत्यम दुबे, हाँ टी भी मान के कर सकते हैं, क्योंकि इसका डिफरेंशियल ऊपर है, यही बनाने के लिए हमने इतना काम किया है बेटे इस क्वेश्चन में। हाँ जी कि इसका डिफरेंशियल ऊपर चाहिए था टी मानने के लिए, इसलिए हमें ये मेथड लगाना पड़ा, राइट। अब आप इसको या तो टी मान लीजिए या एक बात याद रख लीजिए, क्या यदि आपके पास अंडर रूट वाला क्वेश्चन आ जाए तो उसमें तो आप इंटीग्रल लिख दीजिए टू रूट एक्स, और यदि इसमें अंडर रूट वाला ना हो, एक्स आ जाए तो उसे लिख दीजिए लॉग एक्स। बस इतना याद रख लो, टी मानने की जरूरत नहीं है आपको। अगर अंडर रूट वाला क्वेश्चन आए तो क्या करेंगे इसमें, बताओ क्या करेंगे अंडर रूट वाले क्वेश्चन में, क्या करेंगे टू रूट एक्स, और यदि अंडर रूट का ना हो तो one upon x log x लिख दो, कौन सी परेशानी आ गई, ठीक है। हाँ बेटे, अब इसमें देखो अंडर रूट है, इसका डिफरेंशियल ऊपर है, अगर आप टी भी मानते इसको तो one upon under root t, यानी कि ये फॉर्म आ गई, तो टू रूट टी, तो डायरेक्ट लिख दीजिए टू अंडर रूट एक्स, यानी कि एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स और प्लस थ्री। अगर टी मान के करना चाहो तो ये इसका डिफरेंस चला जाएगा one upon root t, two root t, t की वैल्यू पुट करोगे, टू से टू कट गया, under root x square plus two x और प्लस थ्री। बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दी बेटे, बहुत इंपॉर्टेंट। ये है आपके पास I one. अब आ जाइए आई टू। अब आई टू को सोचो हमारे पास क्या है, I two is equal to one into d x upon under root x square plus का टू एक्स और प्लस का थ्री। ये हमारे पास आई टू है बेटे। अभी आपको बात बताई है हमने आपको कि अगर अंडर रूट वाला क्वेश्चन आ जाए तो भी ऐसी करेंगे, और ये हमारे पास अंडर रूट वाला ही तो आ गया, तो आपको बताया था पूर्ण वर्ग बनाएंगे इसको भी, चाहे कोई भी क्वेश्चन हो। इससे पहले क्वेश्चन कराया वो भी हमें हमने इसी तरह का था, ये भी पूर्ण वर्ग बनाने का। तो आप क्या करो, इसमें पूर्ण वर्ग बनाओ, x square two x plus three, right. हाँ, अब इसमें देखो एक्स स्क्वायर का गुणांक एक है, अभी आपको बताया था ना कि एक्स स्क्वायर का गुणांक वन होना चाहिए, विकल गुज्जर जी। हाँ देखो वन है, अच्छी बात है बेटे, राइट। कुछ सोचो मत, फिर यहाँ से यहाँ पे आ जाओ। अब x के साथ क्या गिनती है हमारे पास, दो, दो का आधा कर दीजिए, क्या बचा एक, एक का वर्ग कर दीजिए, वन आ गया। सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर का गुणांक वन होना चाहिए, फिर x के पास आ जाइए, आ गए, उसके पास जो गिनती है उसका आधा कर दीजिए, वन बचा, वन का स्क्वायर कर दीजिए, वन का स्क्वायर वन हो गया, ठीक। हाँ बेटे, राइट, वन आया। अब वन को जोड़ेंगे इसमें बेटे, अंडर रूट पढ़ लीजिए थोड़ा सा, एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स, वन प्लस कर दो, वन माइनस कर दो, जो दे रखा हो वो यहाँ लिख दो, थ्री। अब हम इसमें से एक काम और कर सकते थे बेटे, इस थ्री में से ही वन निकाल सकते थे, एक नंबर हम इसमें से निकाल लो तो ये भी आप कर सकते थे, राइट। हाँ, अगर आपको इतना ध्यान आ जाए तो ये भी कर सकते हैं बेटे, डी एक्स अपॉन, पर कोई कोई नंबर ऐसा होता है जिसमें से पूर्ण वर्ग बनता नहीं है वन निकालने के बाद भी। ये तो देखो मैंने अभी आपको बताया था होल स्क्वायर, कैसे, ये किसका स्क्वायर है, एक्स का, ये किसका स्क्वायर है, वन का। अब जिसका हाफ किया उसका साइन बीच में आएगा, बस छोटी सी बात याद कर लीजिए। यहाँ क्या बचा हमारे पास, टू। अब टू किसी का स्क्वायर होता नहीं तो अंडर रूट लगा के होल स्क्वायर लिख दो, कोई परेशानी नहीं है। अब ये देखो सूत्र बन गया आपका, कौन सा, log X plus under root x square plus a square. मैंने कैपिटल लेटर इसलिए लिखे चूंकि यहाँ पे x के प्लेस पे x प्लस वन आ रहा है बेटे, इसलिए मैंने ये लेटर बदले हैं बेटे जानबूझ के, जिससे आपको कंफ्यूजिंग ना हो। Is equal to log x means x plus one plus under root x plus one का whole square plus under root two का होल स्क्वायर, राइट। हाँ, प्लस सी, ये हमारे पास आ गया आई टू। अब हमें तो चाहिए आई, ये तो हमारे पास आई टू है बेटे, और हमें चाहिए आई, तो I is equal to I one plus I two, दोनों को प्लस कर दो। तो this means I is equal to I one कितना था हमारे पास, टू रूट एक्स, टू से टू कैंसिल हो गया था, तो under root x square plus का two x plus three plus I two कितना है ये रहा, log x plus one plus under root x plus one का होल स्क्वायर। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिया आपको। हाँ, गुड इवनिंग के चक्कर में ही लग रहे हो अभी, क्वेश्चन को समझ लीजिए। आठ एट मार्क्स का आता है बेटे, एट मार्क्स का। हाँ, अब ये देख लीजिए हमारे पास आई वन कितना था, एक बार चेक कर लो बेटे, आई वन कितना है, ये रहा हमारे पास x square plus two x plus three, वही हमने लिखा है बेटे, राइट। हाँ, आई वन और आई टू लिख दिया हमने, करके देख लेना एक क्वेश्चन, मालूम हो जाएगा आपको कि कितना अच्छा सवाल है और कितनी जल्दी आप कर सकते हो। आधा घंटा लगेगा क्वेश्चन करने में। प्लस थ्री प्लस लॉग, अब इसको बेटे सोल्व करते हैं, क्योंकि ये आठ नंबर का क्वेश्चन आता है तो हमें थोड़ा सोल्व करना होता है ये क्वेश्चन, राइट। अब देखो इसमें क्या है, जब आप इसे सोल्व करेंगे तो ये वही क्वेश्चन बनेगा जो आपने पूर्ण वर्ग बनाया था, तो इसके प्लेस पे हम वही लिख सकते हैं, x square plus two x plus कितना थ्री और आंसर। ये हमने आपको दो क्वेश्चन बता दिए बेटे, चार क्वेश्चन बल्कि इसमें चार क्वेश्चन है। एक में से अंडर रूट हटा दीजिए, बस फार्मूला चेंज होगा, एक में अंडर रूट लगा दीजिए तो ये वाला फार्मूला, ये दो क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। हाँ बेटे, यस, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा लगता है बेटे जब आप जुड़ते हो और मेहनत करते हो, क्योंकि वही बच्चे जुड़ते हैं जिन्हें मेहनत करने की आदत होती है, जो कुछ पढ़ना चाहते हैं बेटे। हाँ ठीक है, राइट बेटे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटे, एक क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आ जाओ, एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
इंपॉर्टेंट ही बता दूं, चलो अच्छी बात है, इंपॉर्टेंट ही बता देते हैं बेटे। I is equal to integral x plus two upon under root x square minus one. देखो ये भी बहुत अच्छा सवाल है, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। बाकी इस एक्सरसाइज में छोटे ही क्वेश्चन है और इसी टाइप के जो आपने किया है क्वेश्चन में, सारे पूरी एक्सरसाइज ऐसी है, बहुत अच्छे सवाल है बेटे। देखो ये क्वेश्चन इसी मेथड का है जो आपने अभी किया है, लेकिन इसमें पूर्णवर्ग बनाने की आवश्यकता नहीं है। बोर्ड में आ चुका बेटे क्वेश्चन, यहाँ पे वन भी आता है, आप देखना अनसोल्ड पेपर में आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, x plus one upon under root x square minus one d x. ये भी क्वेश्चन कितनी बार आ चुका बेटे, राइट। हाँ आ जाइए इधर। इस क्वेश्चन में क्या करना है, इसको अलग अलग ब्रेक कर दीजिए बेटे। X square minus one d x plus two d x upon under root, फिर और इम्पोर्टेंट चीज पर लेके चलते हैं आपको अभी इस सवाल के बाद, राइट। करिए आगे, करते रहो जरा, थोड़ा बहुत क्वेश्चनों को लिखते भी हो। हाँ ये गुड इवनिंग में लगे हो। इंटीग्रल, अब देखो इस क्वेश्चन में हमारे पास दो पार्ट हो गए, तो आप चाहें तो इनको I one I to मान सकते हो सचिन ठाकुर जी, या इनको डायरेक्ट कर सकते हो। तो हम इसमें डायरेक्ट भी कर सकते हैं, क्या इसमें दो से गुना भाग कर दीजिए चाहे तो आप, या इसमें डायरेक्ट यहाँ पे टी मान लीजिए आप, और आसान कर देते हैं क्वेश्चन को। इसमें टी मान लीजिए बेटे, t is equal to x square minus one. वैसे मैंने आपको कल एक बात बताई थी बहुत इंपॉर्टेंट, कि इसमें दो से गुना भाग करने वाला एक क्वेश्चन कहीं ना कहीं जरूर आता है, ठीक है। हाँ इधर d t upon d x two x, one का डिफरेंशियल जीरो। नमस्ते, ओके, गुड इवनिंग। हाँ बस इन्हीं पे अटके रहते हो, क्वेश्चनों को लिखते भी हो। Two x d t upon two आ गया बेटे हमारे पास, और ये हुआ एक्स डी एक्स। देखो हमारे पास क्वेश्चन है ना टी मानने का। अब क्या होता है जब बोर्ड में क्वेश्चन आते हैं तो ये धीरे धीरे क्वेश्चन को टफ बनाते हैं बेटे, धीरे धीरे। वो कैसे बनता है टफ, एक ही क्वेश्चन में दो तीन मेथड दे देते हैं। जैसे ये क्वेश्चन देखो, ब्रेक करने का हो गया, टी मानने का हो गया, डिफ्रेंशिएट इसके अंदर आ गया, फार्मूला इसमें लगेगा, तो तीन चार चीजें दे देते हैं। देखने में सिंपल होता है लेकिन इतना आसान नहीं होता बेटे question. I is equal to integral one upon two तो ये हो गया, और ये बना एक्स डी एक्स किसके इक्वल, डी टी के, और अपॉन अंडर रूट कितना हुआ टी, और इसको ऐसे रहने दो बेटे two d x upon I two को ऐसे रहने दो एक्स स्क्वायर माइनस वन।
राइट। आ जाइए इधर, देखिए ये तो हमने अभी अभी बताया आपको, क्या डी टी अपॉन फार्मूला हो गया ना ये आपका, ये तो अभी आपको बताया था। क्या बताया था कि अगर हमारे पास अंडर रूट आ जाए तो उसका इंटीग्रल कैसे करते हैं। अभी अभी तो लिखा था टू रूट एक्स यानी कि टू रूट टी, इसका तो काम हो गया, प्लस टू इंटू, अब ये फार्मूला सोचो कौन सा आपका, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो ये कौन सा फार्मूला है सोचो, टू से two cancel, under root t plus two into, ये फार्मूला है बेटा ये वाला, log x plus under root x square minus a square plus कितना सी। बहुत अच्छा सवाल है बेटे, देखिए छोटा सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन फार्मूला कितना इंपॉर्टेंट लगा लिए इसमें हमने। अंडर रूट टी की वैल्यू, टी की वैल्यू कितनी है, एक्स स्क्वायर माइनस वन, हाँ ठीक, ये विद्या वालों का भी धन्यवाद कर दिया करो, हाँ, और राम कुमार त्यागी भी है, समझ गए। और ये एनडीए की क्लास भी स्टार्ट कर रहे हैं बेटे, ठीक, हाँ, थोड़ा सा कहना भी मान लेना हमारा, यदि आपको अच्छा लगा हो हमारा पढ़ाया हुआ, और आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देते रहेंगे बेटे, राइट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पर लेके चलते हैं। हाँ बेटे, इस पे x square minus a square का अंडर रूट आएगा बेटे, हाँ x square minus a square का अंडर रूट आएगा। अब और थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, देखते हैं। इंटीग्रल बाई पार्ट आपको कल करा दिया था, पार्शियल फ्रैक्शन आपके हो गए। अब हम और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या कल आपको तीन फार्मूले लिखवाए थे, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिखवाए थे ना, हर बच्चे को याद नहीं होते वो, तुम्हें याद है नहीं है ये तो हमें पता नहीं, पर अब देख लेंगे आपको कितने याद हैं। जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन है बेटे इंटीग्रल, ये मत सोचो कौन सी बुक से पढ़ा रहा हूँ, हम तो कोई सी भी बुक से पढ़ा देंगे बेटे, अपने पास से लिख देंगे क्वेश्चन। हाँ राम कुमार त्यागी जी, यस सर, अरे आप ही ग्रेट हो सर, आपसे ही हैं हम तो। इधर आ जाओ, देखो ये कौन सा फार्मूला है मालूम है, बच्चों से ही तो होते हैं, a square minus x square. देखो कल आपको एक इंपॉर्टेंट फार्मूला बताया था, ये तीन क्वेश्चन तीन फार्मूले बताए थे ना, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला बेटे, सब पढ़ लिया मैंने, सब पढ़ रहा हूँ आपको। हाँ प्रिय बेटे आप पढ़ रहे हैं, सब पढ़ रहे हैं बेटे। देखिए a square minus x square d x, यदि मैं आपको देखते रहूँगा पढ़ता रहूँगा तो मैं क्वेश्चन भूल जाऊँगा, इसलिए हमें क्वेश्चन पे भी ध्यान देना होता है, राइट। हाँ इधर आ जाओ। अब आप ये बताओ कौन सा फार्मूला था ये कल बड़ा था ना, देखिए क्या था, याद करा रहा हूँ देखो आपको दोबारा। वन अपॉन टू एक्स जो दे रखा उसे लिख दो, a square minus x square plus a square, जिसको फार्मूले याद समझ लीजिए मार्क्स उसके आते हैं। और यहाँ आएगा साइन inverse x upon a plus c. ये चार पाँच नंबर का क्वेश्चन आता है बेटे, हाँ फोर मार्क्स में आता है, देखने में इजी लगता है, एक मार्क्स का तो ये फार्मूला ही है, और क्वेश्चन में अप्लाई करना, सोल्व करना, तो थ्री या फोर मार्क्स में आता है ये। अब आता है ये करीब करीब सिक्स में, ऐसे ही लगते हैं सब। देखो इधर, अब अपने इस फार्मूले को अप्लाई करो, ए की वैल्यू कितनी है आपके पास मालूम है, अंडर रूट टू का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर, तो ए इज इक्वल टू कितना आपके पास two, A is equal to कितना है टू है बेटे। तो इसी फार्मूले में आप ये समझिए ए के प्लेस पर टू लिख दीजिए और एक्स के प्लेस पे एक्स लिख दो, हो गया आपका क्वेश्चन। वन अपॉइंट टू से चौकस रहना, इसे भूल जाते हैं ये वाला, राइट। एक्स अंडर रूट जो इन्होंने दे रखा वो लिख दीजिए, टू का square minus x square plus. अब इस क्वेश्चन में क्या गलती करता है बच्चा, ये सोचता है बीच में माइनस आ रहा तो यहाँ माइनस लगा दूं, नहीं ये माइनस वाला नहीं है बेटे, ये प्लस का ही होता है। अब ए स्क्वायर, ए का मतलब क्या है टू, टू का स्क्वायर फोर, और sine inverse x upon a, a की वैल्यू कितनी है टू प्लस कितना सी, और आंसर। ये काम करना आपको, कोई ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन है, सिंपल है ना। आपके लेंगे थोड़ा हार्ड क्वेश्चन, आपके देखते हैं, और इसी तरह का एक क्वेश्चन करते हैं बेटा। ये तो फार्मूला बना बनाया था, आपके फार्मूला बनाएंगे हम। हाँ देखिए, I is equal to integral, फिर मैं आपको दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट से लिखूंगा बेटे, थोड़ा होमवर्क रोज रह जाता है आपको लिखना। हाँ देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फिर आपके लिए, जो हमने आपको सबसे स्टार्ट में क्वेश्चन किया था उसमें क्या था और इसमें क्या अंतर है बताओ, इसमें और उसमें क्या अंतर है मालूम है? वो था वन अपॉन में और ये वन अपॉन में नहीं है, तो बस इनमें फार्मूलों का डिफरेंस होता है बेटे। हाँ ए स्क्वायर अपॉन टू, ऋषभ पंत जी मैंने वन अपॉन टू को पहले ही लिख दिया, ये रहा वन अपॉन टू, हम अंदर नहीं लिखते इसको चूंकि भूल जाते हैं यहाँ लिखना, इसलिए हमने सबसे पहले ही वन अपॉन टू कॉमन ले रखा है बेटे, समझ गए? हाँ ए स्क्वायर अपॉन टू होता है, अच्छी बात है बेटे, मालूम है आपको, लेकिन हमने एक बटे दो पूरे में से क्या कर रखा है, कॉमन ले रखा है, ठीक है। पढ़ने पे ध्यान दें पंत साहब, हाँ पढ़ने पे। I is equal to integral under root, देखो अभी पूर्ण वर्ग बनाओ इसको, कैसे बनेगा अभी अभी बताया था आपको, एक्स स्क्वायर फोर एक्स है हमारे पास, फोर एक्स का हाफ कर लीजिए, कितना आया, फोर का हाफ करो कितना हुआ टू, टू का स्क्वायर करो फोर आ गया बेटे। अभी तो बताया आपको ये चीज। सबसे पहले क्या, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन होना चाहिए, वन है। हम तो एक ही मेथड बताते हैं बेटे, और ये बहुत क्वेश्चनों को कर देता है, बहुत क्वेश्चन। सचिन ठाकुर जी वन है, राइट। एक्स पे आ जाओ, एक्स के साथ क्या गिनती है, चार, चार का हाफ करिए टू, टू का स्क्वायर करिए फोर, फोर प्लस कर दो, ये रहा जी फोर प्लस फोर ही माइनस कर दीजिए, और जो गिवन है उसे लास्ट में लिख दीजिए प्लस सिक्स, ये लिख दिया। अब देखो integral under root d x, अभी आपको फार्मूला बनाना भी बताया था, ये किसका स्क्वायर है, एक्स का, ये किसका स्क्वायर है, टू का, जिसका साइन हमने हाफ किया है उसका साइन आता है, फोर एक्स है, फोर एक्स का साइन कैसा है, प्लस, तो प्लस का साइन आएगा। ये भी सोचने की जरूरत नहीं है कि ए प्लस बी का स्क्वायर बनेगा या ए माइनस बी का स्क्वायर बनेगा, समझ गए। सबसे पहले ये देखो किसका स्क्वायर है, फिर ये देखो किसका स्क्वायर है, फिर जिसका आपने हाफ किया है उसका साइन आ जाएगा, राइट। ठीक है बेटे, अब यहाँ आ जाओ, ये रहा सिक्स, ये रहा फोर, सब जानते हैं, माइनस फोर प्लस सिक्स, आपको भी पता है, पता है ना, हमें भी पता है, टू बचा। अब ये हमारे पास देखो टू है, तो टू किसी का स्क्वायर तो होता नहीं, तो क्या करेंगे मालूम है, अंडर रूट लगा देंगे बेटे इस पे, राइट। हाँ, टू किसी का स्क्वायर तो होता नहीं, तो क्या करेंगे, अंडर रूट टू का होल स्क्वायर, राइट। इसमें क्वेश्चन में बेटे जल्दी ना करें, कभी भी जल्दी करेंगे तो मिस्टेक होती है। यहाँ पे बचा सिक्स, यहाँ बचा माइनस फोर, हमने लिख दिया टू, टू का स्क्वायर यानी कि अंडर रूट टू का स्क्वायर लिखेंगे, क्योंकि स्क्वायर टू का हो नहीं, फोर होना चाहिए था, नहीं तो फिर यहाँ पे तो अंडर रूट टू। अब देखो कौन सा फार्मूला बना, मालूम है, कल बताया था आपको, आप याद तो करते नहीं हो, x square plus a square का। सबसे पहले दिन आपको फर्स्ट डे लिख दिए थे फार्मूले सभी, आपको इंपॉर्टेंट फार्मूले सब आपको लिख रखे हैं, बस आपको याद करना है, पेपर आपने देना है, राइट। वन अपॉन टू नितिन पंत देख लीजिए क्या लिखा हमने, one upon two x under root x square plus a square plus a square log x plus under root x square plus a square plus c. मालूम है ये फार्मूले कब याद किए, मालूम है? हाँ, ये फार्मूले याद किए बेटे हमने 87 में, हाँ 87 में याद कर लिए थे आपको हमने ये सब फार्मूले 87 में याद है बेटे, 86 87 से पढ़ाना शुरू किया है बेटे, हाँ बहुत दिनों से याद कर रखा है। One upon two x under root x square plus a square plus a square log x plus under root x square plus a square. हाँ 87 का मतलब समझते हो, दो जीवन के बराबर आपके। हाँ इतने दिन हो गए पढ़ाते पढ़ाते।
समझ रहे हो? हाँ बेटे बहुत अच्छी बात है बेटे, सब बच्चे अच्छे हैं, सब होशियार हैं। सचिन ठाकुर जी बहुत बढ़िया, ये फार्मूला अप्लाई कर दो बेटे बस। हाँ अपने आप में मेहनत करनी चाहिए बेटे। X कितना है हमारे पास, x plus two, right, under root x plus two का होल स्क्वायर। अगर आपने ऐसे क्वेश्चन कर लिए ना प्रैक्टिस, तो समझ लीजिए आपके मार्क्स वहीं पहुंच जाओगे जो आपको बात बताई थी। प्लस ए स्क्वायर, ए कितना हमारे पास, under root two, under root two का स्क्वायर टू, लोग एक्स कितना है, x plus two plus under root x plus two का स्क्वायर और प्लस अंडर रूट टू का स्क्वायर और प्लस कितना, सी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, देखो छः नंबर का आता है बेटे। हाँ शिवम यादव जी, कहने से नाइन्टी प्लस नहीं आते बेटे। गुड इवनिंग बेटे। हाँ निशांत निशांत जी गुड इवनिंग बेटे। हाँ सचिन ठाकुर, बहुत अच्छी बात है बेटे, मेहनत करेंगे, जितनी मेहनत करेंगे, जितनी प्रैक्टिस करेंगे, समझ लीजिए आपका ये क्वेश्चन, ये मेरा दावा है बेटे, हाँ ये दावा है मेरा कि आपको ये वाला मेथड आपको ज़रूर मिलेगा और आज के पढ़ाई में से आपको एक क्वेश्चन सेम मेथड का मिलेगा बेटे। हाँ सेम मेथड का, बस गिनतियाँ बदल सकती हैं ये तो मैं कह सकता हूँ, लेकिन क्वेश्चन ना आए ऐसा नहीं होने का बेटे रितेश जी। हाँ मेहनत करें, आपको मेथड बिल्कुल सेम टू सेम मिलेगा, लेकिन क्वेश्चन वो करेगा जो इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कर लेगा। अब इसमें थोड़ा सा सोल्व कर लीजिए जरा, अभी इतना सा क्वेश्चन नहीं आता ही आठ नंबर का, अब पता चलेगा। अभी तो इसमें करीब छः लाइन और हो जाएंगी बेटे सोल्व। प्लस ये सोल्व करिए, x square plus four plus four x plus two plus two log x plus two plus under root, इसको भी सोल्व करो, एक्स स्क्वायर प्लस का फोर प्लस का फोर एक्स और प्लस टू और प्लस कितना, सी, राइट। हाँ ये समझ आ गया, नहीं आया? चलो दोबारा लिख देते हैं, दोबारा लिख देते हैं बेटा इसको, कोई बात नहीं। ब्लैक बोर्ड ही छोटा पड़ रहा है आपके लिए इस सवाल के लिए। X square plus four plus four x plus under root two का स्क्वायर और प्लस आपको पता ही है क्या आता है, सी। सोल्व करिए कितना आया, is equal to one upon two x plus two. इतने बड़े क्वेश्चन बेटे जल्दी से होते नहीं है। हाँ एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस फोर और टू सिक्स। आप तो होशियार हो यार, इतना तो हमें पता है, होशियार हैं बेटे आप, राइट। हाँ।
होशियार हैं बेटे आप इतने तो हमें मालूम है। Six plus two log x plus two under root, यहाँ पे भी यही इक्वेशन आ जाएगी, एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस सिक्स और प्लस सी। ये है आपके क्वेश्चन का आंसर। अब चार पांच क्वेश्चन बेटे आपको प्रैक्टिस के लिए देता हूँ, थोड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अभिषेक राज, ठीक है, हाँ, जिन क्या क्या लिखते रहते हो, पढ़ने पे ध्यान दे लो, सब देख रहा हूँ मैं। बहुत अच्छी बात है बेटे, पर ये निश्चित है बेटे, आपको भी मालूम है, जैसा पढ़ेंगे वैसे ही मार्क्स आपके आएंगे। पढ़ने पे ध्यान दें। हाँ, अब मैं आपको दो तीन क्वेश्चन बेटे इंपॉर्टेंट से दे रहा हूँ जिनकी आपको प्रैक्टिस करनी है, राइट। हाँ, बहुत अच्छे सवाल तीन चार देता हूँ आपको, फिर करूँगा एक दो क्वेश्चन अभी आपको थोड़े से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे देता हूँ, रोज़ रोज़ याद नहीं रहता बेटे, सोचता हूँ लिख दूँ फिर भूल जाता हूँ, राइट। देखिए बहुत अच्छा सवाल है बेटे, एक पाँच से छः क्वेश्चन दूंगा मैं आपको। देखिए ये चार क्वेश्चन है और चार में से एक आने के चांस बने रहते हैं बेटे। Sine x upon cos square x, बहुत सिंपल है ना। हाँ, इस एक्सरसाइज में से एक क्वेश्चन जरूर आता है बेटे। मैं जो क्वेश्चन दे रहा हूँ आपको, ये समझिए कि ये एक्सरसाइज बता रहा हूँ आपको इंपॉर्टेंट, तो इन एक्सरसाइजों में से क्वेश्चन बेटे हर साल आता रहता है, ठीक। एक क्वेश्चन बेटे ये है बहुत important, sine x d x upon sine x plus a, ये भी बहुत अच्छा सवाल है। नंबर थ्री, बहुत अच्छा क्वेश्चन, बहुत अच्छा। Next, integral dx upon sine square x और कोस स्क्वायर एक्स, आते हैं ये आपको क्वेश्चन? हाँ, बहुत सिंपल है ना, इनकी जरा प्रैक्टिस कर लेना बेटे थोड़ा सा। क्वेश्चन नंबर फोर, बहुत अच्छा सवाल है बेटा ये लास्ट वाला जो मैंने लिखा आपको अभी। हाँ, बहुत बार आ चुका बेटे क्वेश्चन। हाँ, एक होता है cos under root x, cos under root x और d x, I is equal to. Number five, integral I is equal to, right. देखते हैं आपको कितने क्वेश्चन आते हैं, कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप कर लेते हो। डी एक्स अपॉन, यदि कोई सा क्वेश्चन आपसे ना हो तो हमें बता देना, हिंट दे देना, हम समझ जाएंगे कि आप कौन सा क्वेश्चन पूछना चाह रहे हो, हम उसी से कर देंगे बेटे, हिंट से ही कर देंगे आपको। ये लास्ट वाला भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बेटे, सिक्स नंबर। हाँ, बहुत अच्छे सवाल हैं बेटे ये सब। अब आप करें ना करें ये तो देखो आप पे डिपेंड करता है कि आप कितने मेहनती हैं। ओके, हाँ, राइट राइट बेटे, बहुत अच्छी बात है बेटे। नेक्स्ट, I is equal to, देखिए अगर आपने ये क्वेश्चन कर लिया फोर एक्स प्लस वन, यदि आपने सच में इस क्वेश्चन को अपने आप कर लिया तो समझ लीजिए आप एट्टी प्लस के पहुंच गए। X square plus x minus three, आज ही आजमा लीजिए अपने आप को। यदि आपने ये क्वेश्चन कर लिया ना अपने आप, तो समझ लीजिए आप पहुंच गए एट्टी के करीब में। हर बच्चे से नहीं होने का, जिसने कर लिया श्योर हंड्रेड परसेंट एट्टी परसेंट मार्क्स आएंगे बेटे। नेक्स्ट क्वेश्चन और देखिए, और लिख देता हूँ बेटे, इंपॉर्टेंट रोज रोज रह जाते हैं ये लिखने, थोड़े से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। I is equal to integral, देखिए ये क्वेश्चन दस बार आ लिया करीब करीब, बहुत सिंपल क्वेश्चन है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक इसका भाई है बेटे, I is equal to integral कितना, एक ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डी एक्स अपॉन ई की पावर एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट। हाँ, और बता देता हूँ एक आध इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कोई सा जोन सा भी आप कहेंगे वही कर देंगे बेटे आपको, सही है। हाँ, question I is equal to integral e की पावर एक्स सेक एक्स, जोन सा भी आपको कराना हो वही बता देना, कल वही क्वेश्चन कर देंगे आपको, डी एक्स, राइट। हाँ, एक क्वेश्चन बेटे मैं आपको अभी और बताऊंगा। बोलो कौन से नंबर का क्वेश्चन कोई सा करे, नहीं तो आप कर सकते हो बेटे। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटे एक, हाँ मुझे दिखाई दिया है अभी। I is equal to, ये कर देता हूँ चलो मैं एक क्वेश्चन अलग से, integral d x upon one plus tan x. देखो बहुत अच्छा सवाल है, हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, करके देखो अच्छा क्या आएगा, करिए जल्दी से जल्दी करिए क्या आएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, हर एक बच्चे को नहीं आता होगा बेटे, तुम में से भी बहुत सारे बैठे होंगे जिनको नहीं आता होगा, और जो कर लेगा समझ लीजिए वो कुछ पढ़ रहा है। सबसे पहले करिए इसको साइन कोस में तोड़िए, one plus sine x upon cos x, आगे समझ में। उसके बाद एलसीएम ले लीजिए, जब एलसीएम लेंगे तो कोस कहाँ पहुंच जाएगा, ऊपर, अपॉन क्या आया कोस एक्स प्लस कितना साइन एक्स। बहुत अच्छा क्वेश्चन लिया है आपके लिए एक, आज सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसमें दो से गुना दो से भाग करिए बेटे, मल्टीप्लाई कर दीजिए टू से और टू से divide, cos x इंपॉर्टेंट है या नहीं है? आप हमें भी जरा यस या नो करके बता दो। साइन एक्स टेक्निकल क्वेश्चन जो होते हैं बेटे वो इंपॉर्टेंट होते हैं। हाँ, जो पाँच नंबर का बता देंगे बेटे, आप थोड़ा सा हिंट दे देना, मुझे नंबर याद नहीं रहने के, कल बता देंगे बेटे। अब मैंने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ले लिया, कल कर देंगे। जो सा भी आप कहोगे मुझे नंबर तो याद नहीं है, पर क्वेश्चन का हिंट दे देना जरा सा। अब देखो इसमें एक बटे दो कोस एक्स को लिखो cos x plus cos x. अब इस क्वेश्चन पे ध्यान दे लो आप, वो भी कर देंगे बेटे आप। हाँ, cos x plus sine x, ये देखो इंपॉर्टेंट है या नहीं है, बस हमें तो ये बता दो तुम, और तो, तुम आप जानो आपका काम। वन अपॉन टू, अब इसमें साइन एक्स जोड़ दीजिए बेटे, कोस एक्स और साइन एक्स ही माइनस कर दीजिए प्लस कोस एक्स। पहले दो से गुना दो से भाग किया हमने इसमें, फिर हमने इसमें कोस को दो जगह लिखा है, फिर इसमें साइन एक्स जोड़ा है, साइन एक्स घटाया। अब इसको अलग अलग ब्रेक कर दो, one upon two sine x plus cos x upon cos plus sine, ये तो अलग लिख दीजिए इतना डी एक्स, और इसमें माइनस कॉमन ले लीजिए, sine x minus cos x upon sine x plus cos x d x. चाहे तो आप इसमें कोस प्लस साइन लिख दीजिए, चाहे साइन प्लस कोस, कोई फर्क नहीं पड़ता। संदीप पाल जी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तो सेम क्वांटिटी हो गई, कैंसिल हो गई बेटे। अब आ जाइए आगे चलिए, I is equal to one by two, ये तो हो गया वन डी एक्स, ऐसी रहने दीजिए, one upon two sine x minus cos x d x upon sine x plus cos x. अब इसमें सोचिए क्या करेंगे, टी मान लीजिए अपॉन वाले को, sine x plus cos x t मान लो, तो डी टी बराबर अपॉन डी एक्स कितना आया, कोस माइनस साइन एक्स। अब यहाँ पे देखो क्या है हमारे पास, साइन माइनस कोस, हमें चाहिए कोस माइनस साइन, तो क्या करेंगे माइनस कॉमन ले लो, माइनस इधर लिया और डी टी आ गया, और ये हो गया sine x minus cos x और इंटू कितना डी एक्स। बस वही बना लिया जो हमारे पास ऊपर दे रखा है। लिख दीजिए I is equal to, I is equal to one by two one d x minus one upon two. ध्यान देना देखो यहाँ पे अब माइनस तो डी टी है, तो माइनस माइनस क्या हो गया यहाँ पे प्लस हो गया, ये कितना हो गया डी टी अपॉन कितना आया टी।
राइट। हाँ बेटे वो अलग है उधर part. One upon two, one का कितना होता है x plus one upon two, one upon t का कितना लॉग टी कितना प्लस सी। बहुत अच्छा सवाल है बेटे। हाँ थोड़ा प्रैक्टिस करते हैं ऐसे क्वेश्चन की। ऐसा ही एक कोट के टर्म में है बेटे, टेन की टर्म में, कोट के टर्म में, माइनस में, प्लस में, दो तीन क्वेश्चन है बेटे ऐसे। टी की वैल्यू पुट कर दो, sine x plus cos x. कल जो बताएंगे बेटे और भी इम्पोर्टेंट चीज़ है, इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ चलेगी बेटे कल। बस फार्मूले याद करके आना जरा से, हाँ ठीक है, फार्मूले याद करना। जब फार्मूले याद कर लोगे जब भी आपको समझ में आएगा। गुड इवनिंग सचिन ठाकुर सभी को, शिवम यादव, यस सर, सचिन ठाकुर जी, ठीक है, चौहान जी, ठीक है बेटे, बहुत अच्छा। आप जब जुड़ते हो क्लास से तो थोड़े फार्मूले याद कर लिया करो। X by two log one upon two कहाँ गया बेटे इसका, वन अपॉन टू भी तो आएगा, one upon two log cos x plus sine x. बहुत अच्छा बेटे, बहुत अच्छा। गुड इवनिंग, थैंक यू बेटे, थैंक यू। कल फिर मिलते हैं आपको। हाँ।